Breastfeeding ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर पेरेंट को, हर मदर को कंफ्यूज कर देता है, भले वो खुद डॉक्टर क्यों ना हो, क्योंकि ये हर मदर के लिए एक नया एक्सपीरियंस है। वो कोई शुरू से सिखा नहीं सकता है, या कितने भी बुक्स पढ़ लो उससे जब खुद पे बारी आती है तभी पता चलता है कि इसमें क्या क्या डिफ़िकल्टीज आ सकती है। इसलिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस जो हमें कॉमनली पूछे जाते हैं हर पेरेंट से, हर मदर से। इसलिए इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए। Hi, welcome to scientific parenting. मैं हूं डॉक्टर राहुल। अभी हम एक एक क्वेश्चन को लेके उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो हर मदर को, हर पेरेंट को बेबी के जन्म के बाद आता है वो है कि क्या मेरा मिल्क बेबी के लिए सफिशिएंट है कि नहीं। जब बेबी का जन्म होता है तो शुरू के तीन दिन में थिक येलो मिल्क सिक्रीशन होता है, जिसे हम कोलोस्ट्रम कहते हैं। इस कोलोस्ट्रम में high antibodies and high calories रहते हैं, जो बेबी के लिए अगले दो तीन दिन के लिए काफ़ी है। भले वो दो तीन ड्रॉप्स में ही क्यों ना आए, पर वो उसका पेट भरने के लिए बहुत ज़रूरी है और बहुत सफिशेंट भी है। दो तीन मिल्क के बाद नॉर्मल milk flow शुरू हो जाता है, जिसमें फोर मिल्क और हाइंड मिल्क भी रहते हैं। फोर मिल्क का मतलब ये है कि जो शुरू के तीन पाँच मिनट में मिल्क निकलता है उसे फोर मिल्क कहते हैं। उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा रहती है तो वो बेबी के थर्स्ट के लिए काम आती है, और उसके बाद जो मिल्क आने लगता है उसे हाइंड मिल्क कहते हैं, जिसमें कैलोरीज ज़्यादा रहती है, तो वो बेबी का पेट भरने में मदद करते हैं। इसलिए हर मदर को अपने बेबी को एक ही ब्रेस्ट पे कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक ब्रेस्ट फीड कराना है। शुरू के तीन चार मिनट में चालू करके अगले पाँच मिनट में दूसरे ब्रेस्ट पे ब्रेस्ट फीडिंग कर दिया, ऐसे बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि इससे बेबी को सिर्फ फोर मिल्क ही मिलेगा, उस, उसकी सिर्फ प्यासी बुझेगी, उससे उसको कैलोरीज नहीं मिलेगी, जिससे उसके वज़न बढ़ने में तकलीफ़ आ सकती है। शुरू के दो दिन में जो कोलोस्ट्रम आता है वो भले कम हो, पर बेबी को हर दो तीन घंटे में ब्रेस्ट सकल करने के लिए देना ही है, क्योंकि जैसे ही बेबी ब्रेस्ट सकल करने लगते हैं तो आपके ब्रेन को एक स्टिमुलस जाता है, जिससे मिल्क प्रोडक्शन और मिल्क let down होने में, मतलब मिल्क आने में मदद होती है। इसलिए ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर आपको मिल्क नहीं आ रहा है मतलब आप बेबी को ब्रेस्ट सक करने के लिए बिल्कुल ना दें, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। अगर बेबी सक करेगा, अगर आपके ब्रेन को स्टिमुलस मिलेगा तो ही मिल्क प्रोडक्शन होगा। अब आपका मिल्क सफिशेंट है कि नहीं ये आप कैसे जान सकते हो? तो इसमें दो ही चीज़ें आपको देखनी है। एक, बेबी अच्छे से यूरिन पास कर रहा है कि नहीं, और दूसरा, हर दिन बेबी का वज़न बढ़ रहा है कि नहीं।
बेबी की urine first 24 to 48 hours में मैक्सिमम हो जानी चाहिए जन्म के बाद। कुछ बेबीज़ जन्म के बाद तुरंत यूरिन पास कर देते हैं, कुछ बेबीज़ को 24 आवर्स लग जाते हैं पास करने के लिए, पर मैक्सिमम 48 आवर्स में एक बार तो यूरिन पास होना ही होना है। अगर ये नहीं होती है तो आपको तुरंत आपके डॉक्टर को बताना है। फिर 48 आवर्स के बाद बेबी की यूरिन दिन में दो तीन बार शुरू हो जाती है, वो धीरे धीरे पाँच छः बार होने लगती है दिन में। तो हर बेबी को मिनिमम फाइव टू सिक्स टाइम्स एक दिन में यूरिन पास होना ही चाहिए। और बेबी का वज़न जो है वो हर दिन 25 से 30 ग्राम बढ़ना चाहिए। शुरू के सात से दस दिन में बर्थ वेट से वेट लॉस हो सकता है, वो नॉर्मल है। उसके बाद approximately twenty five to thirty gram per day उसका वेट गेन होना चाहिए। उसके अलावा और दो चीज़ें हैं जो कह सकते हैं कि आपका मिल्क सफिशेंट है कि नहीं, वो है breastfeeding के बाद बेबी दो तीन घंटे के लिए आराम से सो जाता है और बेबी की जो यूरिन है वो एकदम डार्क कलर की नहीं है। ये चार चीज़ें अगर है तो आप निश्चिंत होकर कह सकते हैं कि बेबी को आपका मिल्क सफिशेंट है। ब्रेस्ट साइज़ और मिल्क प्रोडक्शन का कोई रिलेशन नहीं है। हर मदर की, हर फीमेल की ब्रेस्ट साइज़ जो होती है वो ब्रेस्ट में फ़ैट कंटेंट कितना है उसके ऊपर डिपेंड करती है। और मिल्क प्रोडक्शन जो होता है वो ब्रेस्ट के अंदर मिल्क प्रोड्यूसिंग डक्ट्स रहते हैं, मिल्क प्रोड्यूस करने वाले नलियाँ रहती है जिसमें वो मिल्क बनता है और जिस जिससे वो मिल्क बाहर आता है। उनका नंबर हर फीमेल में अप्रॉक्सीमेटली सेम रहता है, भले ब्रेस्ट के साइज़ कुछ भी हो, उसका और मिल्क प्रोडक्शन का बिल्कुल कोई भी रिलेशन नहीं है। ब्रेस्ट साइज़ ज़्यादा है तो मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा होगा या ब्रेस्ट साइज़ कम है तो मिल्क प्रोडक्शन कम होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन दोनों का कोई रिलेशन नहीं है। हर मदर को हर एक ब्रेस्ट में एक ही टाइम पे कम से कम 10 से 15 मिनट तक ब्रेस्ट फीड करना है। बीच में ही उसको स्विच नहीं करना है। एक साइड का ब्रेस्ट पूरा खाली होने के बाद नेक्स्ट टाइम जब breastfeeding करेंगे तो दूसरे साइड पे फीडिंग करवाना है। अब एक साइड का ब्रेस्ट पूरी तरह से खाली हुआ है कि नहीं कैसे पता चलेगा? तो आपको एक थोड़ी सी एम्प्टीनेस फील होगा ब्रेस्ट में, जो ब्रेस्ट में हेवीनेस लग रहा था वो चला जाएगा, ब्रेस्ट थोड़ा नरम लगने लगेगा। और आप breastfeeding के बाद अगर एक्सप्रेस करने की कोशिश करोगे, मिल्क निकालने की कोशिश करोगे तो बहुत कम मिल्क निकलेगा। ये चीज़ें आपको बता सकती है कि आपका एक साइड का ब्रेस्ट पूरी तरह से खाली हुआ है कि नहीं। कुछ पेरेंट्स की ये कंप्लेन होती है कि बेबी फीडिंग के लिए उठता ही नहीं है, या हम उठाने की कोशिश करें तो भी वो उठता नहीं है, उसको बहुत बार हिलाने के बाद, चिमटी निकालने के बाद भी वो उठता नहीं है। तो ऐसे टाइम पे क्या करें? ये यूजुअली कुछ बेबीज़ में होता है जो शुरू के एक दो हफ्ते के लिए बहुत सोते हैं, वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स सोते ही रहते हैं। उनको लिटरली उनको हिला के उनके मुंह पे थोड़ा सा पानी लगा के उनको उठाना पड़ता है। पर ऐसे बेबीज़ के लिए आपको कैसे भी करके उनको उठाना ही है। अगर वो खुद से नहीं उठते, उनको चीक पे थोड़ा सा स्ट्रोक कर सकते हो, उनको हिला सकते हो, उनके पूरे कपड़े निकाल दे सकते हो, सिर्फ डायपर पर उनको रख सकते हो। काफ़ी बार ऐसे होता है कि उनको अच्छे से बांध दिया है तो कोजी एनवायरनमेंट में वो बिल्कुल उठते नहीं है। तो ऐसे टाइम पे उनके पूरे कपड़े खोल दो, सिर्फ डायपर रहने दो, या फिर उनको लूकवार्म वाटर में कोई भी कपड़ा भिगो के उनके बस चेहरे को पोंछ लो, उससे भी उनको उठने में मदद होती है। पर हर बेबी को आपको दो से तीन घंटे से ज़्यादा सोने नहीं देना है। अगर वो उससे ज़्यादा सो रहा है तो फिर वो सोता ही रहेगा और फिर उसको मिल्क नहीं मिलेगा तो वो और कमज़ोर हो जाएगा। और ये बात याद रखना है कि जब भी आप breastfeeding कर रहे हो तो बेबी के साथ ही रहना है। आप टीवी देख रहे हो और नीचे breastfeeding कर रहे हो, ऐसे बिल्कुल नहीं करना है। breastfeeding ये बेस्ट टाइम है बेबी के साथ बॉन्ड करने के लिए। आपको बेबी के आंखों में देखना है, बेबी के साथ बात करना है, बेबी को थोड़ा सा सर पे हाथ घुमाना है या चीक्स पे हाथ घुमाना है, उससे आप बातें कर सकते हो, उसका गाना गा सकते हो। इससे भी बेबी को अवेक रहने में मदद होती है। और ये प्रूवन है कि जब भी मदर बेबी के साथ कांटेक्ट बनाए रखती है breastfeeding के टाइम पे, उससे मदर का भी मिल्क इंक्रीज़ होने में मदद होती है। कुछ मदर्स का ये प्रॉब्लम रहता है कि उनका निप्पल आइदर फ्लैट रहता है या इन्वर्टेड रहता है, तो ऐसे टाइम पे breastfeeding करना बहुत मुश्किल होता है। तो जब भी आपको ये प्रॉब्लम है तो एक्चुअली जन्म के टाइम पे ही आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को या आपके अगर हॉस्पिटल में लैक्टेशन काउंसलर है तो उनको ये बता सकते हो। वो आपको एक सिरिंज बना के दे सकते हैं, या मार्केट में ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स भी मिलते हैं जो फ्लैट निप्पल के लिए यूज़फुल है, जो एक्चुअली वैक्यूम का यूज़ करके निप्पल को बाहर लेने में मदद करते हैं। ये आपको हर टाइम breastfeeding के पहले यूज़ करना है ताकि बेबी को सक करने के लिए ईजी जाए। आप आपके पीडियाट्रिशियन को भी पूछ सकते हैं अगर आपको ये प्रॉब्लम बाद में चालू हुआ है, या आपके गायनेकोलॉजिस्ट को भी पूछ सकते हैं। इसका ये बहुत ईजी तरीका है फ्लैट निप्पल के लिए, उसमें कोई मेडिसिन या कोई एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये सिरिंज से या जो भी मार्केट में मिलता है उससे ये बहुत ईजीली आप घर पे ही कर सकते हैं। जब डाइट की बात आती है मदर के breastfeeding के टाइम पे, तो बहुत सारे कन्फ्यूजन्स, बहुत सारे मिथ्स रहते हैं। कोई ये कहता है कि ये मत खाओ उससे मिल्क ख़राब हो जाएगा, या ये खाओ उससे मिल्क बढ़ जाएगा। तो डाइट में मदर को सब कुछ खाना है, जो घर पे मिलता है वो ही खाना है। दिन में वो एक बार दूध ले सकती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मदर दूध ज़्यादा पिएगी तो मदर का दूध भी ज़्यादा बढ़ेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो दिन में एक बार दूध काफ़ी है। बाकी आपका न्यूट्रिशियस डाइट जो आप घर पे खाते हो, जो हम हमेशा कहते रहते हैं कि बाहर का मत खाओ, ऑयली फ्राइड ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं खाना चाहिए, वही आपको फॉलो करना है। स्पेशल डाइट या स्पेशल ऐसा कुछ मिल्क बढ़ने के लिए करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मदर खुश रहेगी, उसका डाइट अच्छा रहेगा, वेल हाइड्रेटेड रहेगी, पानी का ध्यान रखना है, तो उसका मिल्क अपने आप ही बढ़ता रहेगा। कोई स्पेशल मेडिकिन मेडिसिन्स की या पाउडर की ज़रूरत नहीं है। जो फूड आइटम्स या ड्रिंक्स breastfeeding के टाइम पे अवॉइड करना चाहिए, उसमें से एक है वो नॉनवेज। चिकन या फ़िश हम यूजुअली रिकमेंड नहीं करते। आप खा भी सकते हो once in a blue moon, पर वंस अ वीक या ट्वाइस अ वीक ऐसे बिल्कुल मत खाना। वंस अ मंथ या वंस इन टू वीक्स चले। फ़िश के बारे में आप ध्यान रखिए ही है, क्योंकि फ़िश में हाई मर्क्यूरी कंटेंट रह सकता है। तो आप ये देखें कि आप कौन से फ़िश खा रहे हैं या कहाँ से मंगवा रहे हो। अगर आपके रिलायबल सोर्सेस है, आपका नॉन शॉप है, तो फिर खाने में कोई हर्ज नहीं है। पर फ़िश में हाई मर्क्यूरी के वजह से हम यूजुअली फ़िश अवॉइड करने कहते हैं। मीट में चिकन खा सकते हो कि वो लीन मीट है। मटन यूजुअली अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उससे बेबी को गैस हो सकती है। पर अगर आपका सेक्शन हुआ है, आपको अगर अभी भी स्टिचेस है, तो पहले आप आपके गायनेकोलॉजिस्ट से पूछ ले कि स्टिचेस निकलने तक, वो वूंड पूरा हील होने तक क्या ये आप खा सकते हैं या नहीं। ड्रिंक्स में ऑब्वियसली स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग तो आपको अवॉइड ही करना है, वो बिल्कुल नहीं करना है। उसके अलावा कैफीनेटेड ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स ये भी आपको अवॉइड करने हैं क्योंकि उससे बेबी को भी गैस हो सकती है। और आपको जूस पी सकते हो, पानी पी सकते हो, आपको वेल हाइड्रेटेड रहना चाहिए, उससे भी मिल्क बढ़ने में काफ़ी मदद होती है। टॉप फीड या पाउडर्ड मिल्क ये हम उन्हीं को एडवाइस करते हैं जिनको कुछ प्रॉब्लम की वजह से या कुछ डिसीज़ की वजह से मिल्क breastfeeding एडवाइस नहीं किया है, या उनको सच में मिल्क कम है और उनको बेबी को सच में मिल्क कम मिल रहा है, ऐसे मदर्स को ही हम टॉप फीड देने के लिए एडवाइस करते हैं। टॉप फीड में भी आप कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि यही ब्रांड यूज़ करने से अच्छा होगा या कोई स्पेसिफिक ब्रांड ही होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शुरू में छोटा ही पैक ख़रीद के रखो और वो ट्राई करो। अगर वो अच्छे से बेबी को हजम हो रहा है, बेबी को पसंद आ रहा है, तो फिर उसका नया बड़ा पैक ले लेना। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि कोई स्पेसिफिक ब्रांड बेबी को पसंद नहीं आता है या वो लेती नहीं है, फिर वो पूरा का पूरा डब्बा वेस्ट जाता है और ये डब्बे काफ़ी कॉस्टली रहते हैं। इसलिए पहले छोटा पैक यूज़ करके ही फिर डिसाइड करो कि ये इससे बड़ा पैक लेना है कि नहीं। पर मैक्सिमम आप ट्राई करो, अगर आपको मिल्क कम है तो भी मैक्सिमम ट्राई करो कि आप आपका ही मिल्क दे और टॉप फीड को एज अ सेकेंड ऑप्शन ही रखें।
बॉटल फीडिंग तो कोई भी रेकमेंड नहीं करेगा, कोई भी पीडियाट्रिशियन से आप पूछो, कोई भी बॉटल फीडिंग रेकमेंड नहीं करेंगे, क्योंकि एक तो बॉटल फीडिंग से जो निप्पल, रबर का निप्पल रहता है, अगर उसकी आदत बेबी को लग गई तो फिर वो मदर का निप्पल बिल्कुल नहीं लेगा। जो निप्पल कन्फ्यूजन हम उसे कहते हैं वो उसमें क्रिएट हो जाएगा, फिर वापस मदर का breastfeeding लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। उसके अलावा बॉटल में इन्फेक्शन होने के भी चांसेस रहते हैं, डायरिया होने के भी चांसेस रहते हैं। बॉटल फीडिंग करना है तो आपको छः सात अलग अलग बॉटल रखनी पड़ेंगी। एक टाइम पे एक ही बॉटल आप यूज़ कर सकते हो, फिर उसको वापस स्टेरिलाइज़ करके अच्छे से धूप में सुखा के फिर उसके बाद उसको आप यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा टीडियस प्रोसेस हो जाता है और इसके जो इन्फेक्शन और निप्पल कन्फ्यूजन के प्रॉब्लम्स है उसके लिए हम बॉटल फीडिंग रिकमेंड ही नहीं करते किसी को। breastmilk के अलावा पहले छः महीने बेबी को कुछ भी नहीं देना है, ना पानी, ना शहद, ना कुछ ग्राइप वाटर, ये देने की बिल्कुल कोई भी ज़रूरत नहीं है। माँ के मिल्क में सब कुछ मिल जाता है, उसमें एंटीबॉडीज़ है, कैलोरीज़ है, विटामिन्स है, मिनरल्स है, सब कुछ माँ के मिल्क में आ जाता है। एडिशनल ऊपर से कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। फिर छः महीने के बाद आप उसे कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग स्टार्ट कर सकते हो। काउ मिल्क हम बिल्कुल रेकमेंड नहीं करते, क्योंकि एक तो उसमें आयरन का प्रमाण जो है, जो हीमोग्लोबिन बढ़ने में मदद करता है, वो प्रमाण अच्छा रहता है, पर उसका जो एब्सॉर्प्शन है वो बेबी में बहुत कम होता है। मतलब अगर 50 फॉर एग्जांपल 50 ग्राम अगर आयरन है काउ मिल्क में, तो उसका बॉडी में जाएगा सिर्फ पाँच ग्राम, इतना कम एब्सॉर्प्शन उसका रहता है। उससे गैस भी काफ़ी होती है बेबी को, इसलिए हम काउ मिल्क रिकमेंड नहीं करते। काउ मिल्क से बेटर है फार्मूला मिल्क। पर अगर आप काउ मिल्क दे ही रहे हो, अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपके पास थोड़े फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, तो आप काउ मिल्क दे सकते हो डाइल्यूट करके। वो कैसे डाइल्यूट करना है मैंने यहाँ बताया है, उसके हिसाब से ही उसी मात्रा में डाइल्यूट करके आप उसे यूज़ कर सकते हो। पर ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना कि काउ मिल्क यूज़ करना ना पड़े। तो ये थे कुछ मोस्ट कॉमन जो हमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं breastfeeding के बारे में। अगर इसके अलावा भी आपके पास कोई क्वेश्चंस है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, उसका आंसर मैं जल्द से जल्द देने का ट्राई करूँगा। तो आज के लिए इतना ही। आपका पेरेंटहुड एंजॉय करें, और कोविड अभी ख़त्म नहीं हुआ है तो सारे प्रिकॉशंस लें, स्पेशली जब आपके पास अभी बेबी है, आपको ज़्यादा कॉशियस रहना है। Stay home, stay safe.